So hello to all my viewers, I am Akash Roy and welcoming once again in Akash Time Education as because आप सब लोग बोल रहे थे भैया फुल प्रोसेस एक बार बोल दीजिए, एक बार समझा दीजिए। तो हम लोग आज WBJEE counselling, wbjee counselling process का जो फुल प्रोसेस है उसका एक बार हम लोग आपको क्या करेंगे, फुल आपको मैं दिखा दूंगा कि कैसे आपको काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है, क्या क्या प्रोसेस है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बट अगर बच्चों आप लोगों ने पहली बार आ रहे हो इस इस चैनल पे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो सो that कि आपको WBJEE counselling along with सब कुछ का फुल अपडेट्स एंड बहुत कुछ WBJEE related सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। पहली बात आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, आपको स्टार्ट करना पड़ेगा रजिस्ट्रेशन को देकर, ठीक है। तो आपको आपका रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन पे बेसिकली आपको जो बेसिक डेटा है आपका वो फिलअप करना पड़ेगा, आपका नाम, जो डिटेल्स है, आपका कास्ट कैटेगरी। अच्छा, यहाँ पे अगर किसी का कास्ट जब आप फॉर्म फिलअप किए थे उस टाइम पे शायद अगर ओबीसी किए होंगे, ईडब्ल्यूएस किए होंगे, एससी किए होंगे, अगर वो चीज आप सर्टिफिकेट आपके पास नहीं है तो आप एज ए जनरल कैटेगरी भी यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। अब रजिस्ट्रेशन कब हो सकता है, काउंसलिंग का एक्सपेक्टेड जो डेट है वो हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि काउंसलिंग का एक्सपेक्टेड डेट हो सकता है 20 से लेकर 25 जून तक, ठीक है। अब रजिस्ट्रेशन जब आपने कंप्लीट कर लिया, फॉलोड बाय अब आपके पास आ जाएगा choice filling. Yes, choice filling is the most important part. मुझे लगता है कि वेस्ट बंगाल ज्वाइंट पे सबसे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, मतलब जिसको छोड़ के अगर काउंसलिंग हो ही नहीं सकता है, that is choice filling. Choice filling को आपको बहुत इंपॉर्टेंट से करना पड़ेगा। चॉइस फिलिंग में अगर आप गलती करोगे तो अच्छा रैंक होने के बाद भी आपको ठीक कॉलेज नहीं मिलेगा, और अगर आपका ठीक कॉलेज मिला, अगर आपको बुरा रैंक भी आया तो आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा। सब कुछ निर्भर करता है चॉइस फिलिंग के ऊपर। अब बच्चों आपका चॉइस फिलिंग आप तो ठीक से कर नहीं पाओगे, बहुत सारे लोग गलती करते हैं। मैं आपके लिए चॉइस फिलिंग करके दूंगा पर्सनली, आपके खुद का लिस्ट मैं रेडी करके दूंगा आपके रैंक के अकॉर्डिंग। तो बच्चों आपको डिस्क्रिप्शन पे जो व्हाट्सएप नंबर मिलेगा मुझे व्हाट्सएप करो, आपको 149 पे आपको चॉइस फिलिंग का लिस्ट समेत काउंसलिंग का फुल गाइडेंस के लिए मैं रेडी हूं। मैं आपको लास्ट 5 साल का मेरा एक्सपीरियंस है जिसके थ्रू मैं आपको हेल्प करूंगा फुल चॉइस फिलिंग आपका लिस्ट का रेडी करने में, ठीक है। और मैं ही रेडी करके दूंगा, आपको चिंता करने का कोई विषय पे ऊपर चिंता करने का जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चॉइस तो बच्चों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा ऑफर मैं लेके आ चुका हूँ। इंडिया का cheapest and best mentorship counselling पे ज्वाइन करने के लिए मैं आप सब लोगों को जो है आह्वान करूंगा, एज because इस मेंटरशिप पे जो WBJEE के लिए है क्या क्या आपको मिलेगा। बेसिकली आप सब लोग जो है 24/7 मेरे से पर्सनली गाइडेंस में जुड़े रहोगे, अलॉन्ग विद आपके लिए पर्सनल डाउट सॉल्विंग ग्रुप रहेगा जहां पे कोई भी टाइम आप लोग अपना डाउट जो है सॉल्व करवा सकते हो। अलॉन्ग विद थर्ड क्या आपको मिलेगा, मिलेगा टॉप कॉलेज का जो कट ऑफ है, आपको ये चीज नॉलेज नहीं रहता बट कट ऑफ जो है हम प्रोवाइड करके देंगे। थर्ड आपको क्या मिलेगा, फुल कॉलेज का चॉइस फिलिंग का लिस्ट। यस, आपका फुल चॉइस फिलिंग का लिस्ट हम मैं पर्सनली आपको रेडी करके दूंगा according to your rank, because इस चॉइस फिलिंग लिस्ट गलती करने की वजह से बहुत सारे लोगों का रैंक अच्छा होने के बाद भी अच्छा कॉलेज नहीं मिल पाता है। और लास्टली इंडिया का चीपेस्ट मेंटरशिप प्रोग्राम है। हाँ बच्चों, यस, आप सब लोग के लिए अभी तक जो है एक से ज्यादा बच्चे ज्वाइन कर चुके हैं अलॉन्ग विद फीस अभी तक हमने सेम ही रखा है। यस 149, यस 149 रहेगा फीस आप सब लोगों के लिए। तो ज्वाइन करने के लिए बच्चों आपको डिस्क्रिप्शन पे जो व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, जाके अभी व्हाट्सएप कर दीजिए, ज्वाइन कीजिए इंडिया का चीपेस्ट एंड बेस्ट मेंटरशिप को, और अपने लिए जो अपना बेस्ट कॉलेज है वो ज्वाइन कर लीजिए। फिलिंग जब आपने कर लिया, अब इस सारे स्टेप्स के ऊपर मैंने अलग अलग करके मैं वीडियो कर दूंगा। Choice Filling के बाद आपको करना पड़ेगा fee payment, yes fees payment, fees payment आपको करना पड़ेगा West Bengal Joint Entrance Board के पास जब आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, मतलब जो आप रजिस्टर कर रहे हो जिसके लिए, तो आपको अगर आप general category, general, general EWS हो तो आपको पांच सौ रुपया लगेगा, फीस पेमेंट करना पड़ेगा। और अगर आप एससी, एसटी, ओबीसी हो तो आपको तीन सौ रुपया देना पड़ेगा as the fee of West Bengal joint registration, ये काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन। अब इसके बाद एक इसके ऑलमोस्ट जो जिस टाइम पे आप फीस पेमेंट करोगे इस फुल, फुल प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। इसके लगभग सात दिन बाद, सेवन डेज बाद, सेवन से सात दिन, लगभग सात दिन बाद आपका जो है फर्स्ट राउंड का सीट अलॉटमेंट आपको देखने को मिलेगा। फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट निकलेगा, ठीक है। ये फर्स्ट राउंड सीट अलॉटमेंट का रिजल्ट जब निकलेगा तो उस टाइम पे बहुत सारे बच्चों को बहुत सारे कुछ सीट्स मिल सकते हैं, अब ना भी मिल सकता है। अगर आपको आपका मनचाहा कॉलेज मिला या नहीं मिला, जो भी सिचुएशन हुआ, अगर आपका नाम सीट अलॉटमेंट पे आया है कोई कॉलेज कोई ब्रांच पे, तो आपको हंड्रेड परसेंट जाना पड़ेगा ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे आपको जाना पड़ेगा, आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाने जाना पड़ेगा। अगर आपका कॉलेज आपका पसंद है तो भी जाओ, जाना पड़ेगा, अगर कॉलेज ना पसंद है तो भी आपको जाना पड़ेगा, छोड़ने का कोई मौका नहीं है। अब अगर आपको कॉलेज जाके पसंद है, जी हाँ, मैं मुझे कल्याणी चाहिए था, कल्याणी में सीएससी चाहिए था, मुझे कल्याणी सीएससी मिल गया, तो मैं क्या करूंगा, मैं उस टाइम पे जाके no upgrade, no upgradation form fill करूंगा। दो टाइप का फॉर्म मिलता है, एक येस अपग्रेडेशन, एक नो अपग्रेडेशन। जी, जिसको इस राउंड का सीट जो है अच्छा पसंद नहीं आता है वो करेगा yes upgradation form fill, fill करके कॉलेज को देगा, एंड जिनको कॉलेज पसंद आ गया, ब्रांच पसंद आ गया, वो नो अपग्रेडेशन फॉर्म फिल करके देगा। ये है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का बात जो आपको करना ही पड़ेगा। Whatever question, whatever college you will get, आपको जाना ही पड़ेगा। अब फर्स्ट राउंड का तो हो गया। अच्छा, जो जिनको कॉलेज ना मिला वो लोग उनको, उनको, उनको कुछ करने का जरूरत नहीं है, वो automatically second round seat allotment पे आ जाएंगे। सेकेंड राउंड, सेकेंड राउंड का जो सीट अलॉटमेंट है इसमें ऑटोमेटिकली वो सारे बच्चे ट्रांसफर हो जाएंगे। उनको फिर से अगर जब सेकेंड राउंड पे आप लोग आ गए, जिनको कॉलेज मिला वो तो डीवी करके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करके सेकंड पे आए, और जिनको कॉलेज नहीं मिला ऑटोमेटिकली आ गए। सेकेंड राउंड पे सेम प्रोसेस है, आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना पड़ेगा, ये अपग्रेडेशन नो अपग्रेडेशन आपको करना पड़ेगा, ठीक है। अच्छा बच्चों, ये पीडीएफ जो मैंने प्रस्तुत किया ये पूरा एक सिंपली, सिंप्लीफाइड चार्ट है, ये आपको मेरे ग्रुप पे डिस्क्रिप्शन पे जो मेरा ग्रुप है उस ग्रुप पे आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। आप प्लीज ज्वाइन कर लेना, आपको अपडेट मिल जाएगा। अच्छा, अच्छा उसके बाद जिनको सेकेंड राउंड पे भी कोई कॉलेज ना मिला वो ऑटोमेटिकली Mop Up Round पे अपग्रेड हो जाएंगे, और जिनको कोई कॉलेज मिला अगर अच्छा लग गया तो नो, नो अपग्रेड करना, अगर कॉलेज आपको ठीक नहीं लगता, कॉलेज आपको नहीं, आप उससे ऊपर वाले कॉलेजेस चाहते हो तो आप ये अपग्रेड करो एंड Mop Up Round पे आओ। और जो सारे बच्चे नया न्यूली आना चाहते हो, मतलब जो सारे बच्चे फर्स्ट एंड सेकंड राउंड पे रजिस्टर्ड नहीं किए हो, वो मॉपअप पे आके फ्रेश रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। उस टाइम पे Mop Up Round पे आके फ्रेश रजिस्टर आप कर सकते हो, आप कर सकते हो। उसके बाद आपको फीस पेमेंट करना पड़ेगा।
फीस पेमेंट करने के बाद आप मॉप अप राउंड पे चॉइस फिलिंग करना कर, कर सकते हो जो लोग नए नए आ रहे हो, ठीक है बेटा। और जो सारे बच्चे पहले से ही हो, मतलब फर्स्ट सेकंड राउंड पार्टिसिपेट किए थे, वो सारे बच्चे अगर चाहो तो मॉपअप पे आके अपना चॉइस फिलिंग का जो लिस्ट है उसको आगे पीछे ऊपर नीचे मतलब रीअरेंज कर सकते हो, ये प्रावधान उनके पास होता है, ठीक है। तो ये हो गया। और लास्टली मॉपअप राउंड का सीट अलॉटमेंट आता है और ये इसमें जो सीट आपको मिलता है that will be your final seat, तो आपको वो सीट लेना ही पड़ेगा, ठीक है। मॉपअप के बाद कोई नॉर्मली राउंड नहीं होता है, डिसेंट्रलाइज्ड काउंसलिंग होता है बट वो अलग से होता है, वो गवर्नमेंट कॉलेज अपने अपने हिसाब से करते हैं। तो ये प्रोसेस पे पूरा काउंसलिंग प्रोसेस आपका चलता है, ठीक है। मैंने छोटा करके चार्ट रेडी करके मैंने आपको दिया है, ये चार्ट आपको मैं मेरे ग्रुप पे डाल दूंगा, आप लोग देख लीजिएगा। सो थ्रू दिस आपका काउंसलिंग प्रोसीड करेगा, ठीक है। Hope this video is very much important and helpful for all of you. I request once again you please share this video to all of your friends. Thanks for watching guys and thank you to all for now.